बिहार के मुख्यमंत्री पर कमेंट करने की औकात रिया चक्रवर्ती की नहीं है।
Gupteshwar Pandey Robin Hood Bihar.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। यूं तो खाकी वाले पांडे जी बहुत ही कमाल के हैं। उनकी स्टाइल, उनकी कैप, उनकी वर्दी और उनके दमदार डायलॉग बहुत ही शानदार हैं जनाब। वो क्या बोलते हैं, क्या चलते हैं, उनकी तीखी नजरें बहुत ही जबरदस्त है। लेकिन आप किसी और ट्रैक पर जा रहे हैं। हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड वाले चुलबुल पांडे की नहीं, बल्कि बिहार में अपने दमदार डायलॉग और एक्टिंग के लिए मशहूर हो चुके मुक्तेश्वर पांडे जी की, जिनकी एक्टिंग का जलवा पूरे इलाके में है, यानी गली मोहल्ले और चौराहों से निकलकर पूरी दुनिया में होने लगी है उनकी चर्चाएं। सरल भाषा में कहा जाए तो बिहार में डीजीपी के पद से वीआरएस ले चुके मुक्तेश्वर पांडे जी इस वक्त चुनावी मूड में नजर आ रहे हैं। हो सकता है पांडे जी की एक्टिंग का अगला नजारा बिहार वालों को चुनावी रंगमंच पर देखने को मिले, और यह भी हो सकता है कि अगर पांडे जी चुनाव जीतकर एमएलए बन गए तो पांडे जी पूरे बिहार को अपनी एक्टिंग का जलवा दिखा देंगे। बोले तो बिहार वाले भैया लोगों को विधानसभा में एक नेता के साथ साथ अभिनेता का भी किरदार देखने को मिल सकता है। पांडे जी खाकी वर्दी में पहले भी नीतीश की पार्टी के सरकारी प्रवक्ता के रूप में अपने अभिनय का जौहर दिखा चुके हैं। सुशांत सिंह राजपूत की मौत पर पूरे बिहार में सबसे ज्यादा अगर किसी व्यक्ति ने सरकारी पद पर रहते हुए शोर शराबा यानी शोर मचाया तो वो हैं पांडे जी। पांडे जी ने बिहार के छोरे की मौत पर बंगाल की छोरी को क्या कुछ नहीं कहा। जब पांडे जी ने रिया चक्रवर्ती पर तरह-तरह के आरोप लगाने शुरू किए, तभी सियासी पंडितों ने पांडे जी के नब्ज को टटोल लिया था कि जरूर वर्दी वाले बाबूजी के साथ कोई ना कोई झोल है, झमेला है, खेल है, खेला है, खादी का ठेला है, वरना रिया की औकात याद दिलाने वाले पांडे जी बेवजह अपनी फजीहत ना करा रहे होते।
बिहार के मुख्यमंत्री पर कमेंट करने की औकात रिया चक्रवर्ती की नहीं है।
जी, उसने कुछ किए थे उसको
रिया चक्रवर्ती की औकात नहीं है बिहार के मुख्यमंत्री पर टिप्पणी करने की।
अरे नहीं भाई, रिया चक्रवर्ती की इतनी औकात कहां जो बिहार के मुख्यमंत्री पर टीका टिप्पणी कर दे, वो भी तब जब खाकी वाले सरकारी प्रवक्ता सामने खड़े हों। ऐसी क्या मजाल जो कोई एक शब्द बिहार के मुख्यमंत्री को बोल दे। रिया को शायद मालूम नहीं था खादी वाले प्रवक्ता से ज्यादा खाकी वाले प्रवक्ता के खून में ज्यादा गर्मी होती है, वरना रिया सपने में भी मुख्यमंत्री और बिहार के बारे में एक शब्द नहीं बोलती। हम तो इसी बात से हैरान हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री को लेकर अगर किसी ने इजहार ख्याल कर दिया तो उनकी पार्टी के नेता, उनकी पार्टी के प्रवक्ता और उनकी पार्टी के कार्यकर्ताओं को इतना गुस्सा क्यों नहीं आया। लेकिन देखो, बिहार के डीजीपी पद पर रहते हुए पांडे जी को गुस्सा आ गया और उन्होंने रिया चक्रवर्ती की औकात नाप दी। आखिर इसका क्या झोल है?
ये रिश्ता क्या कहलाता है पांडे जी?
जो कर रही थी बिल्कुल कानूनी तरीके से, संवैधानिक तरीके से सही काम कर रही थी और बिहार के मुख्यमंत्री ने जो सपोर्ट किया, आज सुशांत को अगर न्याय मिलने की उम्मीद बनी है, इस मुकाम तक लड़ाई पहुंची है तो बिहार मुख्य मुख्यमंत्री के सपोर्ट के कारण।
पांडे जी दो बार पहले भी नेतागिरी में कूदना चाहते थे, लेकिन किस्मत ने साथ नहीं दिया। इस बार पांडे जी महज पांडे जी नहीं रह जाएंगे, बल्कि नेताजी हो जाएंगे। पांडे जी आजकल अपना पीआर कराने में व्यस्त हैं, मतलब कि खुद को जनता के सामने बिहार का सिंघम प्रकट करने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। पांडे जी की फिल्मी स्टाइल में प्रोमो शूट आपने शायद देखा ना हो। उनकी वीरता के वीडियो का प्रोमो आजकल सोशल मीडिया पर घूम रहा है। इंडियन पुलिस फाउंडेशन ने Gupteshwar Pandey की वायरल प्रोमो की कड़े शब्दों में निंदा की है और इसे पुलिस आचरण के नियमों के खिलाफ बताया है। लेकिन अब खाकी ने जब खादी पहन ही लिया है तो अब डर काहे का। अब पांडे जी अपने दमदार डायलॉग और जलवे के साथ बक्सर वालों की सेवा में चुनावी मंच पर उतरने वाले हैं। ऐसा नहीं कि पांडे जी से पहले किसी ने सरकारी नौकरी नहीं छोड़ी या रिटायर होने के बाद नेतागिरी नहीं की। फहरिस्त तो काफी लंबी है, लेकिन पांडे जी की स्टाइल सबसे अलग है। खादी के लिए पांडे जी का सेवा भाव और समर्पण को देखने के बाद भी अगर बिहार वालों ने पांडे जी का साथ नहीं दिया तो समझ लेना बिहार वालों ने एक चुलबुल पांडे को खो दिया। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अपने यार दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ हमारे वीडियो को साझा करें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को यानी Times Mail को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया हमारे यूट्यूब चैनल Times Mail को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही बेल आइकन यानी घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें। इससे आपको आने वाली हर नई वीडियो की खबर पहले ही पता चल जाएगी। फिर देखते हैं, मिलते हैं अगले खबर में किसी और नई न्यूज़ के साथ, किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।